नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का NISHCHAY ACADEMY पर। आज से जो है मध्य प्रदेश से रिलेटेड एक जो नई सीरीज़ है वह स्टार्ट कर रहे हैं। इस सीरीज़ के माध्यम से आपका जो मध्य प्रदेश का जीके है वह कवर कराया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में जो है हम मध्य प्रदेश की भौगोलिक स्थिति व प्राकृतिक प्रभाव से जुड़े जितने भी महत्वपूर्ण मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हो सकते हैं उनको यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और इस टॉपिक से रिलेटेड यह हमारा पार्ट वन है, इसके तीन और पार्ट यानी कि कुल मिलाकर चार पार्ट इस टॉपिक से जो है आपको मिलेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा और MP GK डेली पढ़ने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। साथ ही अगर इसकी पीडीएफ आप चाहते हैं तो उसके लिए आपको हमारा ऐप डाउनलोड करना होगा और ऐप डाउनलोड करने के बाद जो है आप वहां से पीडीएफ भी इसकी ले सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। और सबसे पहले जो हमारा क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा वह है कि भौगोलिक दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा कथन मध्य प्रदेश के संदर्भ में सही नहीं है, यानी कि जो गलत कथन है हमें यहाँ पर बताना है। तो पहला है कि भौगोलिक दृष्टि से मध्य प्रदेश देश का दूसरा सबसे बड़ा राज्य है, तो यह जो है हमारा कथन जो है सही है। अगला है कि मध्य प्रदेश देश का नौ दशमलव तीन आठ आठ, नौ दशमलव तीन आठ प्रतिशत भाग अपने पास रखता है, यह भी जो है हमारा ऑप्शन जो है सही है। वहीं यहाँ पर जो तीसरा ऑप्शन है कि प्रदेश की दक्षिणी सीमा चंबल नदी बनाती है, तो यह जो कथन है हमारा गलत है क्योंकि मध्य प्रदेश की दक्षिणी सीमा जो है चंबल नदी न बनाकर ताप्ती नदी के द्वारा बनाई जाती है। वहीं अगला जो चौथा ऑप्शन है हमारा कि मध्य प्रदेश की सीमा पांच राज्यों को स्पर्श करती है, तो यह भी जो हमारा आप है, यह जो कथन है यह भी पूरी तरीके से सही है। पांच राज्य कौन कौन से हैं? उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान। यह जो पांच राज्य है आपके मध्य प्रदेश की सीमा को छूते हैं। तो यह थी इससे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हमारा बनता है ऑप्शन सी। चलिए यहाँ पर ऑप्शन से जो ऑप्शन सी जो है हमारा सही आंसर बनता है, तो इससे जुड़ा भी कुछ जो जानकारी है यहाँ पर आपको डिटेल में बता देते हैं। तो दिए गए कथनों में विकल्प सी जो है का कथन जो है असत्य है, और असत्य इसलिए है क्योंकि मध्य प्रदेश की दक्षिण सीमा का निर्धारण ताप्ती नदी द्वारा किया जाता है, जबकि जो चंबल नदी है प्रदेश की उत्तरी सीमा बनाती है। तो चंबल नदी मध्य प्रदेश की उत्तरी सीमा का निर्माण करती है, वहीं जो ताप्ती नदी है आपके मध्य प्रदेश की दक्षिणी सीमा का निर्माण करती है। बाकी जो शेष कथन है वह आपके सही है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश के पूर्वी तथा पश्चिमी भाग में लगभग कितने मिनट का अंतर है। चार ऑप्शन है, चौबीस मिनट, अट्ठाईस मिनट, बत्तीस मिनट या चौंतीस मिनट। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है बनता है ऑप्शन डी, चौंतीस मिनट का अंतर है। तो ये चौंतीस मिनट का अंतर जो है हमने कैसे निकाला, तो आइए इससे भी जुड़ी जानकारी यहाँ पर आपको बता देते हैं। तो देखिए आप सभी जानते होंगे कि मध्य प्रदेश के पूर्व से पश्चिम की लंबाई कितनी है, आपके आठ सौ सत्तर किलोमीटर है, और इसके पूर्व तथा पश्चिमी भाग में लगभग चौंतीस मिनट का अंतर रहता है। चौंतीस मिनट का अंतर क्यों रहता है, क्योंकि इसका जो देशांतर है आपका, इसमें कितना अंतर होता है, तो आठ डिग्री चार मिनट का जो है आपका यहाँ पर इसमें डिस्टेंस रहता है। तो आपको जो मध्य प्रदेश का देशांतर है वह तो आप सभी जानते होंगे कि 74 डिग्री 9 मिनट से लगाकर 82 डिग्री 48 मिनट तक जो है मध्य प्रदेश का देशांतर है। यानी कि इसको अगर आप निकालते हैं तो यह कितना आता है आपका 8.4 डिग्री जो है आपका आता है। तो यहाँ पर आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर आपको एक डिग्री देशांतर जाना रहता है, यानी कि यहाँ मान लीजिए आप चौहत्तर डिग्री देशांतर पर है और आपको पिचहत्तर डिग्री देशांतर पर जाना है, तो यहाँ से यहाँ तक जो सूर्य का प्रकाश है उसको पहुँचने में जो है आपका कितना टाइम लगता है, तो यहाँ पर जो है एक चार मिनट जो है लगता है, यानी कि एक देशांतर को पार करने में आपके चार मिनट लगते हैं। तो इसका जो पूर्व इसका पूरा देशांतर अपना कितना बनता है, तो इसको अगर घटाते हैं तो हमारा पूरा बनता है आठ डिग्री चार मिनट जो है हमारा देशांतर निकलता है। तो इसके इसमें जो है चार से गुणा करने पर हमें जो है मिनट प्राप्त हो जाएंगे। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है आपका ऑप्शन डी, यानी कि मध्य प्रदेश के पूर्व तथा पश्चिमी भाग में लगभग कितने मिनट का अंतर रहता है, तो आपका चौंतीस मिनट का अंतर रहता है। और किसके संदर्भ में यह आपका बताया गया, तो जो सूर्योदय होता है उसके संदर्भ में बताया गया, यानी कि जो आपका सबसे पूर्वी जिला है बालाघाट, वहाँ पर जो है सबसे सबसे सॉरी सबसे पूर्वी जिला बालाघाट है, वहाँ पर जो है आपका चौंतीस मिनट पहले जो है सूर्य उदय हो जाएगा अलीराजपुर की तुलना में, क्योंकि अलीराजपुर जिला आपका सबसे पश्चिमी जिला आ गया। तो यह थी इस क्वेश्चन से जुड़ी जानकारी। चलिए देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संघ समूह के साक्ष्य मध्य प्रदेश में नहीं मिलते हैं? चार ऑप्शन, पुराना संघ, आर्य संघ, आर्य समूह, द्राविड़ समूह या धारवाड़ समूह। तो इसका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन सी, द्राविड़ समूह के जो आपके साक्ष्य है वह मध्य प्रदेश में नहीं मिलते। देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। मध्य प्रदेश की भूवैज्ञानिक संरचना से संबंधित अध्ययनों से ज्ञात होता है कि मध्य प्रदेश में धारवाड़ समूह, पुराने संघ, आर्य समूह, तृतीयक समूह, क्रीटेशस कल्प आदि की चट्टाने चट्टानों के साथ मध्य प्रदेश के विभिन्न भागों में पाए जाते हैं, किंतु द्रविड़ संघ के कोई भी साक्ष्य हमारे मध्य प्रदेश में नहीं पाए जाते, इसलिए इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी जो है आपका सही जवाब बनता है। अगला यहाँ पर क्वेश्चन है हमारा कि अरावली पर्वत श्रृंखला मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में फैली हुई है। तो देखिए यह जो अरावली पर्वत श्रृंखला है आप आपकी बेसिकली जो है यह राजस्थान राज्य में फैली हुई है, लेकिन इसका कुछ हिस्सा जो है हमारा मध्य प्रदेश में भी आता है। तो यहाँ पर मध्य प्रदेश का वह भौगोलिक क्षेत्र पूछा जा रहा है जहाँ पर आपकी जो अरावली पर्वत श्रृंखला है फैली हुई है। चार ऑप्शन है, बघेलखंड का पठार, नर्मदा सोन घाटी, मालवा का पठार या बुंदेलखंड का पठार। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है मालवा का पठार में अरावली पर्वत श्रृंखला जो है आपकी फैली हुई है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, इससे जुड़ी जानकारी सबसे पहले यहाँ पर बता देते हैं कि पृथ्वी की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला माने जाने वाली अरावली पर्वत श्रृंखला मध्य प्रदेश के मालवा पठार के उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र में आपकी फैली हुई है। और इस पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी अगर आपसे पूछी जाए तो उसका नाम है गुरु शिखर।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि आर्य समूह की चट्टानें मध्य प्रदेश में किस रूप में पाई जाती है। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो ऑप्शन ए है वह सही जवाब बनता है, यानी कि आर्य समूह की जो चट्टानें हैं गोंडवाना सेल समूह के रूप में मध्य प्रदेश में जो है आपकी पाई जाती है। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। आर्य समूह की चट्टानें मध्य प्रदेश में गोंडवाना सेल समूह के रूप में आपकी पाई जाती है। आर्य समूह की चट्टानें जलज प्रकार की है क्योंकि इनकी उत्पत्ति जलीय क्षेत्रों में अवसाद के निक्षेपण के कारण हुई है, जबकि क्रिटेशस कल्प की चट्टानें बाघ सीरीज व लमेटा सीरीज के रूप में आपकी पाई जाती है। तो यह थी इससे जुड़ी जानकारी। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि वर्तमान मध्य प्रदेश की भौगोलिक स्थिति क्या है। चार ऑप्शन है यहाँ पर। पहला है कि 21 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश से 26 डिग्री 30 मिनट उत्तरी अक्षांश तक। दूसरा है 74 डिग्री 9 मिनट पूर्वी देशांतर से 82 डिग्री 48 मिनट पूर्वी देशांतर तक। तो देखिए इसके यह ए और बी दोनों ऑप्शन है हमारा सही बनते हैं, यानी कि इसका ऑप्शन सी जो है आपका सही जवाब बनता है। देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। तो विभाजित मध्य प्रदेश में स्थिति में थो, थोड़ा परिवर्तन होने के बाद वर्तमान मध्य प्रदेश की भौगोलिक स्थिति आपको यहाँ पर बता दी गई है। 21 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश से 26 डिग्री छः तीस मिनट उत्तरी अक्षांश तथा 74 डिग्री 9 पूर्वी देशांतर से साढ़े बयां सॉरी बयासी डिग्री अड़तालीस मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य आपके स्थित है। तो यहाँ से भी जो है क्वेश्चन कई बार आया हुआ है कि मध्य प्रदेश के अक्षांश और देशांतर जो स्थिति है वह क्या है। तो यहाँ पर यह क्वेश्चन पढ़ने के बाद इसके अक्षांश और देशांत जो स्थिति है आपकी क्लियर हो गई होगी। चलिए यहाँ पर देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश राज्य है। चार ऑप्शन है, समुद्री सीमा से घिरा हुआ राज्य, यह गलत ऑप्शन है। पूर्णतः भू आवेष्टित राज्य, यह जो ऑप्शन है हमारा सही बनता है। इसलिए सही बनता है क्योंकि यह पूरी तरह से भू आवेष्टित राज्य यानी कि चारों ओर से जो है आपका भूमि से ही घिरा हुआ है। इसकी जो सीमा है न तो किसी अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय न तो किसी देश को छूती है, न ही किसी समुद्री सीमा को इसकी जो है सीमा टच होती है। चारों तरफ से जो है भूमि से घिरा हुआ है, इसलिए मध्य प्रदेश एक पूर्णतः भू आवेष्टित आपका राज्य है। तो ऑप्शन भी आपका सही जवाब बनता है। मध्य प्रदेश पूरी तरीके से भू आवेष्टित राज्य है। इसकी सीमा न तो समुद्र को छूती है और न ही किसी अंतर्राष्ट्रीय सीमा को छूती है। मध्य प्रदेश के अतिरिक्त हरियाणा, छत्तीसगढ़ और झारखंड भी आपके भू आवेष्टित राज्य है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि भौतिक बनावट की दृष्टि से वर्तमान मध्य प्रदेश को कितने भागों में बांटा गया है या भौगोलिक स्थिति के अनुसार मध्य प्रदेश कितने भागों में बटा है। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन सी, मध्य प्रदेश जो है सात भागों में आपका विभाजित किया गया है। देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। देखिए यहाँ पर एक बात और एक और क्वेश्चन आता है कि विभाजन से पूर्व यानी कि जब छत्तीसगढ़ का विभाजन नहीं हुआ था उसके पहले मध्य प्रदेश नौ भागों में विभाजित था।
लेकिन जब छत्तीसगढ़ का विभाजन हो गया तो मध्य प्रदेश सिर्फ सात भौगोलिक क्षेत्रों में आपका विभाजित होता है। और वह सात क्षेत्र कौन कौन से है? तो पहला है आपका मध्य भारत का पठार, बुंदेलखंड का पठार, मालवा का पठार, रीवा पन्ना का पठार, नर्मदा सोन की घाटी, सतपुड़ा मैकाल श्रेणी तथा बघेलखंड का पठार। तो यह सात भागों में जो है मध्य प्रदेश को जो है विभाजित किया जाता है भौतिक बनावट के दृष्टिकोण से। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि निम्नलिखित में से निम्न पठारों में से किस पठार का निर्माण ज्वालामुखी उद्गार से निकले निकले गए लावे से जो है हुआ है। चार ऑप्शन है, मालवा का पठार, बुंदेलखंड का पठार, बघेलखंड का पठार या रीवा पन्ना का पठार। तो इसका आपका ऑप्शन ए जो है सही बनता है, मालवा का पठार। मालवा का पठार का जो निर्माण है, जो ज्वालामुखी उद्गार हुआ है, उसके परिणाम स्वरूप इसका निर्माण हुआ है। मालवा के पठार का निर्माण ज्वालामुखी उद्गार से निकले लावे के द्वारा हुआ है। इस पठार में डक्कन ट्रैप शेल आपकी पाई जाती है। अगला क्वेश्चन और दसवें नंबर का यहाँ पर हमारा क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश के तीन, तीन प्रमुख जिले कौन से हैं जो कर्क रेखा के सबसे अधिक समीप है। चार ऑप्शन है, इंदौर, जबलपुर, भोपाल, रायगढ़, विदिशा, मंडला, उज्जैन, रतलाम, राजगढ़, शिवपुरी, छतरपुर या रीवा। तो देखिए यहाँ पर सबसे नज़दीक जो हमें जिला दिख रहा है वह है उज्जैन। तो उज्जैन जो है सबसे नज़दीक आपका कर्क रेखा के समीप है, यानी कि यह हमारा ऑप्शन सी जो है यहाँ पर सही बन जाएगा। देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी है। कर्क रेखा मध्य प्रदेश के मध्य से गुजरती है। यह उज्जैन के महाकाल मंदिर के ठीक ऊपर से गुजरती है। अतः मध्य प्रदेश के उज्जैन, रतलाम तथा राजगढ़ जिले कर्क रेखा के सबसे समीपस्थ जिले हैं, जबकि भोपाल, विदिशा, शाजापुर, सीहोर, जबलपुर, शहडोल, उमरिया आदि जिलों से भी आपकी कर्क रेखा गुजरती है। तो क्वेश्चन आता है कि मध्य प्रदेश के कितने जिलों से कर्क रेखा आपके गुजरती है, तो मध्य प्रदेश के चौदह ऐसे जिले हैं जहां से आपकी यह जो कर्क रेखा है गुजरती है। देखिए यहाँ पर शाजापुर टाइप हो गया, लेकिन शाजापुर जो है इसका सही जवाब नहीं आएगा, क्योंकि जब शाजापुर से आगर मालवा अलग हुआ आपका जो कि मध्य प्रदेश का इक्यावनवा जिला बना आगर मालवा, तो वहां से जो है अब आपकी कर्क रेखा गुजरती है, न कि शाजापुर से। तो इसको जो है आप ठीक कर लीजिएगा या याद रखते टाइम इसको याद रख लीजिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का सर्वोच्च शिखर धूपगढ़ किस पठार में स्थित है? चार ऑप्शन है, मालवा का पठार, सतपुड़ा का पठार, बुंदेलखंड का पठार या नर्मदा सोन घाटी। तो ऑप्शन बी जो है आपका सही जवाब बनता है, मालवा के पठार में मध्य प्रदेश का सर्वोच्च शिखर धूपगढ़ जो है आपका स्थित है। देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़, जिसकी ऊंचाई तेरह सौ पचास मीटर है, यह जो है सतपुड़ा श्रेणी के अंतर्गत आता है। विशेष रूप से यह जो है आपके होशंगाबाद जिले में आती है और यही प्रदेश का एकमात्र हिल स्टेशन है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश के किस पठार में चौपायों की संख्या आपके सर्वाधिक पाई जाती है? यानी कि चार चार पैरों वाले जो जानवर होते हैं उनकी सर्वाधिक संख्या मध्य प्रदेश के किस पठार में पाई जाती है? तो चार ऑप्शन है, मालवा का पठार, रीवा का पठार, बुंदेलखंड का पठार या बघेलखंड का पठार। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है बनता है ऑप्शन डी, बघेलखंड के पठार में चौपायों की संख्या आपकी सर्वाधिक पाई जाती है। तो ऑप्शन डी जो है आपका यहाँ पर सही जवाब बनता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि सिद्ध बाबा पहाड़ी निम्न पठारों में से किसमें स्थित है? चार ऑप्शन है, बुंदेलखंड, बघेलखंड, सतपुड़ा या रीवा पन्ना। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन ए, बुंदेलखंड में जो है आपके सिद्ध बाबा पहाड़ी जो है स्थित है। देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। सिद्ध बाबा पहाड़ी जो कि आपकी ग्यारह सौ बहत्तर मीटर ऊंची है, जो प्रदेश के बुंदेलखंड पठार में स्थित है। यह पहाड़ी इस पठार की सर्वोच्च चोटी है, जबकि इसकी औसत ऊंचाई 150 से 450 मीटर तक है। तो देखिए इस क्वेश्चन से भी जो है आपके दो क्वेश्चन यहाँ पर बनते हैं, यहाँ के इस डिटेल से दो क्वेश्चन आपके बनते हैं कि बुंदेलखंड पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो सिद्ध बाबा की पहाड़ी जो है यह बुंदेलखंड पठार की सबसे ऊंची चोटी है और इसकी ऊंचाई कितनी है? तो ग्यारह सौ बहत्तर मीटर जो है यह आपकी ऊंची है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश में गोंडवाना युग की चट्टानें निम्न क्षेत्र में मिलती है। चार ऑप्शन है, सतपुड़ा क्षेत्र में, मध्य भारत क्षेत्र में, मालवा क्षेत्र में या बुंदेलखंड क्षेत्र में। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है बनता है option B, sorry option D, Bundelkhand क्षेत्र में जो है आपकी गोंडवाना युग की चट्टानें मिलती है। सॉरी यहाँ पर जो है ऑप्शन शायद मिस्टेक हो गई है। देखिए यहाँ पर डिटेल तो सही दी गई है, मेरे द्वारा जो है आंसर गलत बता दिया गया है, सॉरी उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। इसका जो आपका सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन ए सतपुड़ा। मुझे यहाँ पर जो है बुंदेलखंड की जगह बघेलखंड जो है आपका याद रह गया, रह गया था। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन ए मध्य प्रदेश में गोंडवाना युग की चट्टानें जो है आपके निम्न क्षेत्र में मिलती है। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में मिलती है? तो सतपुड़ा क्षेत्र में मिलती है। आइए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। मध्य प्रदेश की भूसंरचना आद्य महाकल्प शैल समूह के आसपास हुई मानी जाती है। मध्य प्रदेश में गोंडवाना युग की जो जो आपकी दो चट्टानें हैं वह सतपुड़ा क्षेत्र तथा बघेलखंड का जो पठार वाला क्षेत्र है यहाँ पर मिलती है। तो इसका आपका ऑप्शन ए जो है सही जवाब बनता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश की उत्तरी सीमा का निर्धारण किस नदी के द्वारा किया जाता है। तो इसका जो क्वेश्चन, इसका जो आंसर है हमने जो है हमारा दूसरा या तीसरा क्वेश्चन था उसमें डिस्कस किया था। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है बनता है ऑप्शन सी, चंबल नदी के द्वारा मध्य प्रदेश की उत्तरी सीमा का आपका निर्धारण किया जाता है। साथ ही यहाँ पर चंबल नदी की बात आई है तो इससे जुड़ी कुछ जानकारी आपको बता देते हैं कि मध्य प्रदेश की उत्तरी सीमा का निर्धारण चंबल नदी द्वारा जबकि दक्षिणी सीमा का निर्धारण गोदावरी नदी के द्वारा किया जाता है। उत्तरी पूर्वी सीमा का निर्धारण सोन नदी के द्वारा किया जाता है। देखिए यहाँ पर कई बुकों में जो है आपको अलग अलग देखने को मिलेगा कि यहाँ पर लिखा गया है कि दक्षिणी सीमा का निर्धारण गोदावरी नदी के द्वारा किया जाता है, लेकिन कई बुकों में मिलेगा कि इसका जो निर्धारण है ताप्ती नदी के द्वारा किया जाता है। तो आपको जो है ऑप्शन के हिसाब से डील करना है। जैसे कि अगर ऑप्शन में आपका गोदावरी नदी दिया है तो आप गोदावरी टिक करके आइएगा, ताप्ती दिया है तो ताप्ती दिया जो है टिक करके आएगा। दोनों ऑप्शन जो है आप, आपको एक साथ नहीं मिलेंगे। तो इस प्रकार जो है आपको क्वेश्चन के हिसाब से जो है वहाँ पर आंसर डील करना है, क्योंकि आपकी मध्य प्रदेश की कोई सी भी आप बुक ले लीजिए, सब में जो है आपको डाटा अलग अलग मिलता है। तो इस प्रकार जो है इस प्रकार की अगर प्रॉब्लम आती है तो हमें जो है क्वेश्चन के हिसाब से इसका आंसर डील करना होता है। साथ ही देखिए यहाँ पर चंबल नदी की बात आई है तो इसका जो उद्गम है आपका कहाँ से होता है, तो जानापाव पहाड़ी से जो है चंबल नदी का आपका उद्गम होता है। इसकी कुल लंबाई अगर आपसे पूछी जाए तो वह है आपकी नौ सौ पैंसठ किलोमीटर। साथ ही कहाँ पर मिलती है तो यमुना नदी में आपकी इटावा, जो कि आपका उत्तर प्रदेश में है, इटावा के समीप ही जो है आपके यमुना नदी में मिल जाती है। साथ ही गांधी सागर बांध और आपका हो जा राणा प्रताप सागर बांध, जवाहर सागर बांध जो है आपके चंबल नदी पर ही स्थित है। तो यह थी चंबल नदी से जुड़ी जानकारी। चलिए देखते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश भूवैज्ञानिक दृष्टि से किसका भाग है? चार ऑप्शन है, गोंडवाना लैंड का, विंध्यशैल का, दक्कन ट्रैप का या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है बनता है गोंडवाना लैंड का भाग जो है आपका मध्य प्रदेश भूवैज्ञानिक दृष्टि से है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर इसके पहले इसकी जो डिटेल है वह देख लेते हैं। देश का हृदय स्थल कहा जाने वाला मध्य प्रदेश भूवैज्ञानिक दृष्टि से सर्वाधिक प्राचीनतम गोंडवाना लैंड भू संहिता का भूभाग है। इसके पश्चिमी भूभाग की ओर विंध्यशैल समुद्र तथा दक्कन ट्रैप जो है स्थित है। तो यह थी इससे जुड़ी जानकारी। अगला क्वेश्चन है हमारा कि संपूर्ण मध्य प्रदेश निम्न में से किस पठार का भाग माना जाता है? चार ऑप्शन है, पूर्व का पठार, उत्तर का पठार, पश्चिम का पठार या दक्षिण का पठार। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है बनता है दक्षिण का पठार या दक्कन का पठार का जो है आपका भाग संपूर्ण मध्य प्रदेश माना जाता है। देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। मध्य प्रदेश का हृदय स्थल कहा जाने वाला संपूर्ण मध्य भारत का हृदय प्रदेश कहा जाने वाला संपूर्ण मध्य प्रदेश राज्य दक्षिण के पठार का भाग है। इसके उत्तर में जलोढ़ के मैदान, पश्चिम में अरावली की पर्वत श्रेणियां, पूर्व में बघेलखंड का पठार तथा दक्षिण में प्रायद्वीप का पठार आपका स्थित है। अगला यहाँ पर देखते हैं कि भूसंरचना की दृष्टि से चंबल सोन अक्ष के उत्तर का भाग क्या कहलाता है। देखिए यहाँ पर आपको सोन और चंबल नदी आ, सोन आ, सॉरी चंबल और सोन अक्ष के उत्तर का भाग क्या कहलाता है। चार ऑप्शन है, मध्य उच्च प्रदेश, कैमूर की श्रेणियां, सतपुड़ा की श्रेणियां या मैकाल श्रेणी। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है बनता है मध्य उच्च प्रदेश का जो आपका यह जो चंबल सोन अक्ष के उत्तर का भाग जो है आपका मध्य उच्च प्रदेश कहलाता है। देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। भूसंरचना की दृष्टि से मध्य प्रदेश को स्पष्ट भागों में विभाजित किया गया है। इसी आधार से चंबल सोन अक्ष के उत्तर के भाग को उच्च प्रदेश नाम दिया गया है, जो दक्कन ट्रैप, विंध्यशैल समूह तथा ग्रेनाइट निश का जो है आपका बना हुआ है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि भौगोलिक भौगोलिक संरचना की दृष्टि से मध्य प्रदेश के संबंध में कथन कथनों को छाटी है। चार ऑप्शन है, नर्मदा सोन अक्ष के दक्षिण में सतपुड़ा की श्रेणी आपकी स्थित है। अगला है यहाँ पर मध्य प्रदेश उच्च प्रदेश, मध्य उच्च प्रदेश गंगा के बेसिन का भाग है। आपका यह जो देखिए पहला ऑप्शन है वह सही है, दूसरा ऑप्शन भी आपका सही है और पूर्वी पठार महानदी और सोन नदी के बेसिन का भाग है, यही यह भी आपका सही है, यानी कि ऑप्शन डी जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर बनता है। उपरोक्त सभी भौगोलिक संरचना के अनुसार मध्य प्रदेश को स्पष्ट प्राकृतिक भागों में आपका बांटा गया है। इसके अनुसार नर्मदा सोन अक्ष के दक्षिण में सतपुड़ा की श्रेणी स्थित है। प्रदेश का मध्य उच्च प्रदेश गंगा के बेसिन का भाग है तथा पूर्वी पठार महानदी और सोन नदी के बेसिन का भाग है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस जिले में धारवाड़ सेल समूह का सोनस धारवाड़ जो सेल समूह है इसको सोनसर के नाम से जाना जाता है। चार ऑप्शन है, छिंदवाड़ा, बैतूल, शहडोल या बालाघाट। तो आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन है छिंदवाड़ा जिले में जो धारवाड़ सेल समूह है इसको सोनसर के नाम से जाना जाता है। देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। धारवाड़ सेल समूह मुख्यतः दक्षिण मध्य दक्षिणी मध्य प्रदेश में पाई जाती है। इस समूह को प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में सोनसर सीरीज के नाम से जाना जाता है, जिसमें मैग्नीज निक्षेपण जो है आपके मिलते हैं। सोनसर के ऊपर अपेक्षाएं नवीन तथा न्यून कायांतरित की चट्टानें जो है आपकी मिलती है, जिन्हें संकोली सीरीज के नाम से भी आपका पुकारा जाता है। देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले में पाई जाने वाली धारवाड़ सेल समूह को किस सीरीज की संज्ञा दी जाती है? Sonsar series, Sankoli series, Chipli series या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन सी, चिम्पली सीरीज। देखिए जो बालाघाट में धारवाड़ सेल समूह की आपकी जो सीरीज पाई जाती है उनको क्या कहा जाता है? तो चिम्पली सीरीज की उनको संज्ञा दी जाती है। और सोनसर सीरीज आपकी कहाँ पाई जाती है? तो यह जो है छिंदवाड़ा जिले में पाई जाती है। धार धारवाड़ सेल समूह की जो होती है उन्हें सोनसर सीरीज कहा जाता है। अगला है यहाँ पर इससे जुड़ी जानकारी देख लेते हैं कि मध्य प्रदेश के दक्षिणी जिलों मुख्यतः छिंदवाड़ा व बालाघाट में धारवाड़ सेल समूह पाई जाती है। बालाघाट तथा अन्य निकटवर्ती भागों में धारवाड़ चट्टानों को चिपली सीरीज की भी जो संज्ञा है आपकी दी जाती है। अगला क्वेश्चन है, पन्ना की प्रसिद्ध हीरे की खदानें निम्नलिखित में से किस सीरीज के अंतर्गत आती है? चार ऑप्शन है, Bijawar series, Gwalior series, Sonsar series या संकोली सीरीज। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है बनता है बिजावर सीरीज। पन्ना की प्रसिद्ध हीरे की खदानें जो है आपकी बिजावर सीरीज के अंतर्गत आती है। देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। निचले कुड़प्पा सेल समूह के ऊपरी तह बिजावर सीरीज के नाम से आपकी पुकारी जाती है। इस समूह की चट्टानें बिजावर, पन्ना तथा ग्वालियर के निकट मिलती है तथा इनमें हुए ज्वालामुखी विभेदों में हीरे मिलते हैं। इसी के अंतर्गत पन्ना की प्रसिद्ध हीरा खाना भी आपकी आती है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस में जम्बेरा का गुम्बद गुम्बद आपका स्थित है? जम्बेरा का गुम्बद कहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन है, कगार भूमि, बुंदेलखंड का पठार, मालवा का पठार या मध्य भारत का पठार। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन है कगार भूमि में जम्बेरा के जो गुम्बद है वह आपके स्थित है।
चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। मध्य प्रदेश के मध्य उच्च प्रदेश को पांच भागों में आपका बांटा गया है। इन्हीं में से एक कगार भूमि यानी कि विंध्यन स्कॉर्पलैंड है। भांडेर पठार से दक्षिण की ओर चलने पर जबेरा का गुंबद आपको मिल जाएगा और यह गुंबद लगभग 900 किलोमीटर लंबा तथा तेईस सॉरी तेरह किलोमीटर चौड़ा है। तो यह थी इससे जुड़ी जानकारी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे गंगा तथा नर्मदा का जल विभाजक माना जाता है? चार ऑप्शन है, कैमूर कगार, भांडेर कगार, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आपका जो ऑप्शन सी है वह सही जवाब बनता है, वो ए और बी दोनों यानी कि कैमूर कगार और भांडेर कगार को गंगा तथा नर्मदा का जल विभाजक आपका माना जाता है। देखिए यहाँ पर इससे जुड़ी जानकारी आप पढ़ लीजिएगा। यह जो है यही बता रहा है कि इसको जो है नर्मदा का जल विभाजक कैमूर और भांडेर कगार को जो है माना जाता है। अगला है कि सतपुड़ा पर्वत के संबंध में सत्य कथनों को चुनी है। चार ऑप्शन है कि सतपुड़ा की पर्वत की लंबाई 1120 किलोमीटर है, सही है। इसके पश्चिम में राजपीपला की पहाड़ी स्थित है, यह भी जो है कथन आपका सही है। यह नर्मदा नदी के दक्षिण में पश्चिम से पूर्व में स्थित है, यह भी सही है। यानी कि हमारे उपरोक्त सभी कथन सही है। ऑप्शन डी जो है हमारा राइट जवाब यहाँ पर बनता है। तो ऑप्शन डी जो है हमारा यहाँ पर सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से कौन सा शहर भारतीय मानक समय यानी कि I S T Indian standard time देशांश के निकटतम है? तो चार ऑप्शन है रीवा, सागर, उज्जैन या होशंगाबाद। तो इसका जो आपका सही जवाब बनता है वो बनता है रीवा, जो है प्रदेश का ऐसा शहर है जो कि भारतीय मानक समय देशांश के सबसे निकट तक है। मध्य प्रदेश का ऐसा शहर है जो कि इस लाइन के या इस भारतीय मानक समय के सबसे निकटतम है। और यह कौन सी है? तो यह हमारी जो साढ़े बयासी डिग्री देशांतर रेखा है उसी को भारतीय मानक समय कहा जाता है। और यह जो है भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरती है। अगला क्वेश्चन है, अगला यहाँ पर इससे जुड़ी जानकारी देख लेते हैं। भारत का मानक समय साढ़े बयासी डिग्री इलाहाबाद है। मध्य प्रदेश की भौगोलिक स्थिति उत्तरी अक्षांश इक्कीस डिग्री छः इक्कीस डिग्री छः मिनट से साढ़े छब्बीस डिग्री तीस मिनट तक तथा पूर्वी देशांतर चौहत्तर डिग्री नौ मिनट से बयासी डिग्री अड़तालीस मिनट तक है। इस स्थिति के अनुसार प्रदेश का रीवा नगर भारतीय मानक समय देशांश के सबसे निकट तक है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है? तो इसका जो आपका सही जवाब बनता है बनता है ऑप्शन बी तीन लाख आठ आठ हजार दो सौ बावन जो है मध्य प्रदेश का आपका कुल क्षेत्रफल है। देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। मध्य प्रदेश का कुल क्षेत्रफल तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर है, जो कि भारत के कुल क्षेत्रफल का नौ दशमलव तीन आठ प्रतिशत है और राजस्थान के बाद मध्य भारत का मध्य प्रदेश भारत का दूसरा सबसे बड़ा राज्य है आपका क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से। विभाजन से पहले सबसे पहला क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से सबसे बड़ा राज्य कौन सा था? तो हमारा मध्य प्रदेश हुआ करता था। लेकिन जब 2000 में छत्तीसगढ़ का इससे विभाजन हो गया, उसके बाद दूसरे नंबर पर क्षेत्रफल के मामले में पूरे देश भर में अपना स्थान रखता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य भारत का पठार मध्य प्रदेश के कितने प्रतिशत भाग में विस्तृत है? चार ऑप्शन है, सात दशमलव पाँच, आठ दशमलव पाँच, नौ दशमलव पाँच या दस दशमलव छः। का आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है ऑप्शन डी दस दशमलव छः, यानी कि मध्य भारत का पठार प्रदेश के यानी कि मध्य प्रदेश के कुल प्रतिशत का जो है दस दशमलव छः अपने पास रखता है। देख लीजिए इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। मध्य भारत का पठार मध्य उच्च प्रदेश का भाग है जो कि दस दशमलव छः प्रतिशत भाग पर विस्तृत है और इसका क्षेत्रफल आपका बत्तीस हजार आठ सौ छन्नू वर्ग किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य भारत के पठार के अंतर्गत निम्न में से कौन सा जिला शामिल नहीं है। चार ऑप्शन है, इंदौर, भिंड, ग्वालियर या शिवपुरी। तो देखिए इन जिलों के या इन ऑप्शन को ध्यान से पढ़ेंगे तो भिंड, ग्वालियर और शिवपुरी ये जो तीनों जिले हैं आपको ऊपर की साइड मिलेंगे, यानी कि मध्य प्रदेश के उत्तर में मिलेंगे। तो मध्य भारत का पठार भी जो है आपका वहीं पर फैला हुआ है, इसलिए ये जो तीनों जिले तीनों जो जिले हैं आपके इस पठार के अंतर्गत आते हैं। लेकिन हमारा जो इंदौर जिला है वह इसके अंतर्गत नहीं आता है, यानी कि ऑप्शन ए जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। इंदौर जिला मालवा पठार के अंतर्गत शामिल है, जबकि अन्य तीन जिले जो है मध्य भारत पठार में आपके स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि निम्न में से कौन सा विभाग दक्कन ट्रैप का भाग है। चार ऑप्शन है, बदेल सॉरी बुंदेलखंड का पठार, पूर्वी पठार, विंध्याचल श्रेणी या मालवा का पठार। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है बनता है मालवा का पठार दक्कन ट्रैप का जो है आपका भाग है। देख लीजिए इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। मालवा का पठार दक्कन के पठार का भाग है जिसकी उत्पत्ति क्रिटेशियस कल्प से हुई थी। तो यह था हमारा आज का सेशन मध्य प्रदेश की भौगोलिक स्थिति व प्राकृतिक प्रभाव से जुड़ा हमारा पार्ट वन जो था यहीं पर समाप्त होता है। तो आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, साथ ही अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। Thank you very much.